हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी लोग का एक बार फिर से RMS Live Learning में और मैं हूँ आपका दोस्त रमेश सिंग दोस्तों आज कि इस वीडियो में में आपको वडिशेप मेसेंजर पर face log enable करने के बारे में बताओंगा कि कैसे आप अपने वडिशेप अगांट पर face log लगा सकते हैं और अपने वार्ण को अपने face के फूरू unlock कैसे कर सकते हैं तो अगर आप अपने WhatsApp की security को और भी ज़्यादा strong करना जाते हैं तो आप इस secret trick का use कर सकते हैं तो चले गाइस वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि WhatsApp पर face log कैसे लगाते हैं तो दोस्तों WhatsApp पर face log enable करने के लिए सबसे पहले आपको play store से एक application install करनी है जिसका नाम है app log और यह जानते हैं उसके प्रक्ति करना है उसके बाद जो next page openव होगा है हैं ञाप पर आपको bottom side में एagry के इस option पर क्लिक करना है और next interface में start के इस option पर आपको click करना है आप जो next page ओपर होंगा यहाँ पर आपको create your own unlock ferries के option पर click करना है जैसे आप click करेंगे next interface में आपके सामने ferries enter करने का option हैगा तो यहाँ पर आपको उस sentence या word को type करना है जिसे बोलकर आप अपने वर्टसेप को unlock करना चाते हैं for example मैं यहाँ पर hello type कर देता हूँ इसी तरह से आप यहाँ पर कुछ भी type यह थे हैं जो आप unlock करने के लिए बोलना चाते हैं अब guys right के इस icon पर आपको click करना है और next interface में आप view guide का option देखते हैं इसके just नीचे आपको skip to enrollment के इस option पर click कर देना है जैसे आप click करेंगे आपके mobile का camera open हो जाएगा और साथ ही आपसे pop up में कुछ permissions बाइगी जिनको आपको allow कर दिना है अब camera के सामने आपको अपना face लाना है और यहाँ पर आपको तीन बार उस word या फेरेस को verify करना है जो आपने पहले के steps में set किया था तो guys जैसे कि मैं यहाँ पर तीन बार hello बोल कर यहाँ पर अपने फेरेस को verify कर लेता हूँ इस तरह से आपको verify करना है इसके बाद next interface में आपके सामने unlock करने के लिए alternate method आएगा तो guys यहाँ पर आप pattern, pin या password में से किसी को भी choose कर सकते हैं आप अपना unlock फेरेस भूल जाएं तो इस password के थुरू आप अपने WhatsApp को open कर सके तो फिलाल में यहाँ पर पिन सेलेक कर लेता हूँ अब यहाँ पर four digit का पिन सेट करते हूँ इस तरह से आप यहाँ पर pattern, pin या password को सेट कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर right के आइकन पर क्लिक कर दीजे आप जो next interface open होगा यहाँ पर आपको go to android settings के इस option पर क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करेंगे आप अपने mobile की usage data access setting में पहुंझाएंगे तो guys यहाँ पर आपको app log के इस option पर क्लिक करना है इसके बाद next interface में allow usage tracking के सामने इस toggle button को enable कर देना है इसके बाद दोस्तों आपको back आना है और right के इस icon प पर क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करेंगे next interface में app log के सामने इस toggle button को आपको on कर देना है इसके बाद आपको back आना है और right के इस icon पर क्लिक कर देना है जैसे आप क्लिक करेंगे यह process सुरू जाएगा और थोड़ी दिर में आपके WhatsApp पर face lock enable हो जाएगा अब जो pop-up window open होगी य इस last wallet tick box पर क्लिक कर देना है अब दोस्तों आपको back आना है और आपने WhatsApp को open करना है जैसे आप open करेंगे इस तरह से camera open जाएगा तो guys यहाँ पर आपको set keyword बोलना है जैसे कि मैं यहाँ पर इस तरह से hello बोलता हूं तो guys आप देखते हैं यहाँ पर WhatsApp open हो गया है इसी तरह से आ हिंग